हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज हम बात करेंगे source of muslim law के बारे में। इस video में हम समझेंगे उसका इंट्रोडक्शन क्या है, उसके कितने प्रकार है, प्राइमरी सोर्स और सेकेंडरी सोर्स में क्या आता है। प्राइमरी सोर्स में कुरान, सुन्ना, इजमा, कियास आता है और सेकेंडरी सोर्स में judicial decision, custom, legislation, judicial decision and equality, justice and conscience आता है। इस video में हम उसका केस लॉ भी पढ़ेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसका कंक्लूजन के बारे में भी हम जानेंगे। दोस्तों ये जो टॉपिक है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Islam law is explain using a bunch of sources. The most important one that everyone agrees is Quran. देखिए दोस्तों, कुरान जो है वो एक ऐसी बुक है जिसमें मुस्लिम लॉ के बारे में लिखा गया है। जैसे क्रिश्चियन है तो बाइबल आता है, वैसे ही अगर मुस्लिम लॉ है तो कुरान आता है। लेकिन अगर कुरान में कुछ कुछ चीज़ें ऐसी है जो बहुत डिफिकल्ट होती है, पढ़ के आपको समझ में नहीं आती है, तो उसको समझाता कौन है? उसको उनको समझाते हैं प्रॉफेट मोहम्मद जी। और उस प्रॉफेट मोहम्मद जी ने जो एक्सप्लेनेशन देते हैं कुरान के ऊपर, उस एक्सप्लेनेशन को सिंपल भाषा में सुन्ना में लिखा जाता है। तो सबसे मेन सोर्स जो है वो कुरान और सुन्ना है। कुरान क्या है? जो भगवान ने डायरेक्टली दिया है हम इंसानों को, मुस्लिम लोगों को। और जो सुन्ना है, जो कुरान में कुछ कुछ लैंग्वेज ऐसी होती है जो नॉर्मल लोगों को समझ में नहीं आती, उसके लिए बहुत ही नॉलेज की ज़रूरत होती है। तो उस कुरान की जो भाषा है उसको सिंपल सीधी भाषा में प्रॉफेट मोहम्मद जी जो है वो समझाते हैं और उनकी कही गई जो डायरेक्शन है उस वो जो समझाते हैं वो सुन्ना में लिखा जाता है। This source don't cover everything thought. So Islam scholars are use additional source like legal opinion and reason to figure out what to do in new situation. देखिए दोस्तों, बहुत सारे कानून बने हैं हमारे भारत में, सीपीसी है, सीआरपीसी, आईपीसी है, लेकिन कभी-कभी ऐसा कोई क्राइम हो जाता है कि उसका कोई पनिशमेंट ही नहीं होता, उसके लिए वो फिर लैंडमार्क जजमेंट बन जाता है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो होशियार लोग होते हैं, जिसको कानून के बारे में पता है, वो क्या करते हैं, वो अपना लीगल माइंड लगाते हैं और वो अपना सिचुएशन को सॉल्यूशन करने के लिए आ, मदद करते हैं, क्योंकि वो बुक में ऑलरेडी लिखी नहीं होती, वो नया कानून बन जाता है उसके ऊपर। तो यही चीज़ है, ये पूरा मैंने इंट्रोडक्शन दिया आपको, यहाँ पे भी सेम चीज़ लिखी है, थोड़ा मैंने आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा करने के लिए मैंने आपको यहाँ पे बताया। अब सबसे मेन बात है दोस्तों यहाँ पे टाइप्स ऑफ सोर्स की। सबसे पहले बात करते हैं प्राइमरी सोर्स। सोर्स का मैंने आपको बताया यहाँ पे दो तरह के सोर्स है, प्राइमरी सोर्स है, सेकेंडरी सोर्स है, ठीक है। तो अब बात करते हैं सबसे पहले प्राइमरी सोर्स की। प्राइमरी सोर्स में सबसे पहले कुरान आता है। Quran is a holy book of Islam, similar to Bible for Christian. जैसे क्रिश्चियन लोगों के लिए बाइबल है, ठीक है, वैसे ही मुस्लिम लोगों में क्या आता है, Quran. Muslim believe it contains God's direct message to humanity delivered through the prophet Muhammad. यहाँ पे क्या होता है देखिए दोस्तों, अब जो कुरान है वो क्या माना जाता है, भगवान का डायरेक्ट दिया हुआ एक then है इंसानों को। लेकिन कुरान के अंदर जो लैंग्वेज है कभी-कभी समझनी डिफिकल्ट होती है, तो उसको समझाता कौन है, प्रॉफेट मोहम्मद जी, ठीक है।
The Quran covers many topics including religious belief, morals and how to live a good life. It's seen as a foundation of Islamic law and the ultimate source of authority for Muslims. While the message were revealed during the Muhammad's lifetime, the Quran itself wasn't written down until later. तो यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या होता है, कुरान जो है वो जनरली सारे टॉपिक मैक्सिमम कवर करती है, जैसे कैसे जिंदा रहना है, अच्छे काम करो, बुरे कामों से दूर रहो, रिलीजियस के बारे में बताता है, फिर मॉरल क्या है, बिलीफ क्या होती है उसके बारे में बताता है। लेकिन कैसा होता है दोस्तों, कुरान जो है वो एक ऐसी बुक है जिसमें कभी-कभी लैंग्वेज जो है वो बहुत ही हाई लेवल की होती है, तो कभी-कभी वो लोगों को समझ में नहीं आती। तो अब बात करते हैं दोस्तों सुन्ना के बारे में। In Islam the Sunnah is like a guide book for everyday life based on the traditional and practice of Prophet Muhammad. It's a consider that the second most important source of Islam law right after Quran. ठीक है, सबसे पहले आता है कुरान। प्राइमरी सोर्स में सबसे पहले मुस्लिम में क्या होता है, मुस्लिम लोग का सबसे प्राइमरी सोर्स सबसे पहला कुरान है, उसके बाद सीधा सुन्ना की बारी आती है। Think of Quran as a God's direct message. Quran जो है वो भगवान का डायरेक्ट मैसेज है जो एक बुक में लिखा गया है, ऐ-, ऐसा बोल सकते हैं हम, ठीक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। The Sunnah is a Prophet Muhammad way to putting that message into a action. The Sunnah includes thing the Prophet Muhammad said, his words of advice. देखिए दोस्तों, अगर किसी एडवोकेट की हम बात कर ले, अब भाई गवर्नमेंट कानून बनाती है, ठीक है, गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, सीपीसी बनाया, लेकिन उसकी लैंग्वेज इतनी डिफिकल्ट होती है कि आम आदमी समझ नहीं पाता। वो एक एडवोकेट समझ सकता है, वो लॉ प्रोफेसर समझ सकता है। तो जो एडवोकेट बोलता है, लॉ प्रोफेसर बोलता है, वही चीज़ फाइनल स्टूडेंट्स को पता चलती है, ठीक है। जैसे अभी मैं बात करता हूँ डाइवोर्स कैसे लेना है, उसकी क्या कंडीशन है, तो कोई प्रोफेसर रहेगा लॉ का, वो बता के स्टूडेंट्स को समझा देगा, क्योंकि स्टूडेंट्स को डायरेक्ट डायरेक्ट की भाषा समझ में नहीं आएगी। ठीक उसी तरह कुरान की जो डायरेक्ट भाषा है वो कभी-कभी लोगों को समझ में नहीं आती। तो प्रॉफेट मोहम्मद जी जो है वो एक टीचिंग की तरह काम करते हैं और उनकी जो लिखी गई बात है, बोली हुई बात है, वो सुन्ना में लिखी जाती है। Things he did, his action and even his silence on a certain matters which can sometimes be interpreted as approval. Sunnah includes things like Prophet Muhammad said. यहाँ पे देखे दोस्तों क्या होता है, प्रॉफेट मोहम्मद ने जो बोला वो कु-, अ, सुन्ना में लिखी जाती है और वही चीज़ सबसे पहले सेकेंडरी सोर्स पे, आ, सेकंड सोर्स सबसे मेन सोर्स बन जाता है। सबसे पहले आता है कुरान, उसके बाद सीधा आता है कुरान में अगर कोई भाषा नहीं समझ में आए तो सीधा आता है सुन्ना, जो प्रॉफेट मोहम्मद जी जो है वो समझाते हैं, ठीक है। The key difference between Quran and Sunnah is the Quran is God's exact words, while the Sunnah is a Prophet Muhammad's understanding and explanation using his own words. जैसे मैंने आपको पहले बताया, अगर मैं, अभी, अभी, अभी जैसे मैं एक वकील हूँ, ठीक है, अगर आ, और आप एक आम आदमी है, आप कोई डायरेक्ट उठाओगे आपको वो पढ़ के समझ में नहीं आएगा क्योंकि वर्ड्स कभी-कभी डिफिकल्ट होते हैं। तो आप मुझे पूछोगे तो मैं उसका सीधा आंस-, आंसर दे दूंगा एकदम सरल भाषा में।
तो वो जो भाषा है वो समझो सुन्ना में लिखी गई। तो उसी तरह कुरान की जो भाषा है वो सुन्ना में जो डिफिकल्ट वर्ड है वो प्रॉफेट मोहम्मद जी एक्सप्लेन करते हैं उसको, और उसी एक्सप्लेनेशन को सुन्ना में लिखा जाता है, तो वह एक रिकॉर्ड बन जाता है। तो सुन्ना जो है वो सेकंड सबसे महत्व का सोर्स बन जाता है मुस्लिम लोग के बारे में। अब तीसरा है दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट है इजमा। Imagine the Prophet Muhammad is no longer around to answer the question about Islamic law. Ijma is the way to figure out what to do in those situation. देखिए दोस्तों, ये video काफ़ी मैंने इजी बनाया है। आप, आप, आप अगर कहीं सोर्स रिसर्च करोगे तो आपको इतना आसान समझाने वाला नहीं मिलेगा। मुस्लिम जूरिस्ट लीगल, जिसको लीगल एक्सपर्ट भी बोल सकते हैं आसान भाषा में, who are the expert in Islamic law come together and agree on an answer. This agreement becomes Islamic law, just like anything directly from the Quran और प्रॉफेट मोहम्मद हिमसेल्फ। ठीक है, अभी इजमा में क्या होता है, अभी देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैंने बात की कुरान की, जो भगवान का डायरेक्ट मैसेज है इस्लाम को। उसके बाद आता है सुन्ना। कुरान में जो बात लिखी गई है वो अगर आपको समझ में नहीं आती तो आप सुन्ना को रिफर कर सकते हैं, क्योंकि सुन्ना जो है वो प्रॉफेट मोहम्मद साहब जो है, ठीक है, उनको बहुत नॉलेज है इस्लाम का, तो वो एक्सप्लेन करते हैं तो सुन्ना में लिखी जाता है। अभी जैसे भगवान ना करे अगर ऐसा सिचुएशन आया कि प्रॉफेट मोहम्मद जी नहीं है, एक बात है कि नहीं रहे वो, तो क्या होता है, जो लीगल एक्सपर्ट होते हैं इस्लाम में वो लोग इकट्ठा होते हैं, वो अपना जो ओपिनियन देते हैं उसी ओपिनियन को फाइनल माना जाता है, और ऐसा माना जाए कि भाई वही कुरान में लिखा है और वही सुन्ना में लिखा गया है। Overall Ijma helps to keep Islamic law clear and complete by providing answer to the question that aren't directly addressed in the Quran और द प्रॉफेट मोहम्मद टीचिंग। देखिए इजमा, देखिए दोस्तों, इजमा का एक अलग ही एडवांटेज है। कुरान में जो लिखी गई बात है वो अगर आपको समझ में नहीं आती तो सुन्ना में आप प्रॉफेट मोहम्मद जी से सीख सकते हैं, उनकी बुक रिफर कर सकते हैं। लेकिन अगर दोनों ही अप-, अपने पास अवेलेबल नहीं है, कुरान में अगर समझो वो नहीं लिखा है ना सुन्ना में वो लिखा है, अगर प्रॉफेट मोहम्मद जी नहीं रहे इस दुनिया में, तो आप इजमा का उपयोग कर सकते हैं। इजमा मतलब जो लीगल एक्सपर्ट होते हैं वो अपना ओपिनियन देते हैं। अभी जैसे हमारे जो हाई कोर्ट के और सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं वो कभी-कभी ऐसा डिसीजन पास करते हैं कि वो नया कानून बन जाता है और वही जो जजमेंट है वो लोअर कोर्ट फॉलो करती है। अब बात करते हैं सब चौ-, चौथा सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स जो है वो कियास। Imagine Islamic law as a big tree, the Quran and the Prophet Muhammad teaching Sunnah are the strong trunk and main branches, but new situation pop up all the time like a leaves on the tree. देखिए दोस्तों, आप कितना भी डिटेल में कानून बना दो, लेकिन फ्यूचर में क्या होगा वो हमको पता नहीं है। अभी एक जमाना था जब, अ, नॉर्मल क्राइम होते थे, जैसे मर्डर हो गया, किडनैपिंग हो गया, चोरी हो गई, लेकिन धीरे-धीरे जैसे आदमी आगे बढ़ता है वैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट आ गया, अ, साइबर क्राइम होने लगा। पहले कंप्यूटर का इतना, इतना इस्तेमाल नहीं होता था, पहले हमारे पास, अ, फ़ोन पे भी नहीं था, जीपे भी नहीं था, लेकिन फिर भी दुनिया चलती थी। तो ऑनलाइन स्कैम जो होते बहुत कम होते थे, लेकिन आजकल इतना बढ़ गया है कि हर आए दिन मैं कुछ ना कुछ सुनता हूँ। तो ऐसे में जो क्या होता है, कानून नया नया बनता जाता है। तो उसी तरह कियास का भी एक काम है। कियास क्या करता है, मुस्लिम जो लॉ है वो बहुत बड़ा आ, कानून है, लेकिन कभी कभी क्या होता है ऐसी सिचुएशन भविष्य में अराइज होती है कि कुरान, सुन्ना और इजमा में होता ही नहीं है, ठीक है, तो उससे कियास से सॉल्व किया जाता है। Qiyas is like a using what we already know from the strong branches to figure out the rules for this new situation. It's basically comparing a new situation to similar one with a clear rule, then applying that same rule. मतलब यहाँ पे क्या होता है, अगर फ्यूचर में कोई नया सिचुएशन अराइज होता है तो आपको ढूंढना है जो अवेलेबल डेटा है, क्या उसमें ऐसी कोई सिचुएशन ऑलरेडी घटना हुई है क्या, अगर हुई है तो आपके लिए वो आसान बन जाता है उस सिचुएशन को सॉल्व करने के लिए। देखिए दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Qiyas can't all make complete new laws और changing existing one. It just help us to extend the existing rules to a situation the Quran and Sunnah didn't directly address. देखिए दोस्तों, कियास जो है वो सिर्फ न्यू सिचुएशन को सॉल्व करने में हमारी हेल्प करता है, वो नया कानून नहीं बनाता। जैसे मैंने यहाँ पे आपको किया इजमा का बताया, इजमा क्या बोलता है, जो लीगल एक्सपर्ट होते हैं वो जमा होते हैं एक जगह पे, एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, वो लोग एक जगह पे जमा हो गए, वो अपना ओपिनियन देते हैं तो वो नया कानून बन जाता है, ठीक है, वो एक नया कानून बन जाता है और वही चीज आगे भी फॉलो करती है। लेकिन कियास में कैसा होता है, कियास में ऐसा नहीं होता। कियास क्या करता है, Qiyas can't make completely new laws और change the existing ones. It help us to extend the existing rules to situation and Quran and Sunnah didn't directly address. Also, there is a strict guide, guideline to make sure the analogy makes sense and doesn't contradict the main source. मतलब आपको अगर कोई नई सिचुएशन को सॉल्व करनी भी है तो ऐसा नहीं करने का है कि भाई कानून ही बदल डालो, ठीक है, कानून जो बोलता है आपके कानून के दायरे में ही काम करना है, लेकिन नई सिचुएशन को ऐसे एड्रेस करो कि किसी का राइट अफेक्ट ना हो और कानून के अगेंस्ट ना जाए, भले उसने कानून में क्लियरली नहीं लिखा हो कि भाई क्या करना है, लेकिन कानून के अगेंस्ट आप नहीं जा सकते। Think of it like this, if a Quran says stealing is wrong, Qiyas might help us to decide scamming some people is also wrong because it's similar to stealing, but it wouldn't allow us to uh, stay say stealing is okay. While Qiyas is helpful, isn't considered less important than Quran and Sunnah because it re- it relies on a human judgment which can be imperfect, but altogether this source work together to create a rich and compatible Islamic legal system. तो देखिए दोस्तों, इसी तरह हमारा फर्स्ट जो सोर्स है, जो प्राइमरी सोर्स है, जिसमें हम लोग ने बात किया था कुरान, सुन्ना, इजमा, कियास। कुरान क्या है? भगवान का डायरेक्ट संदेश है इस्लाम को। सुन्ना क्या है? जो कुरान में नहीं लिखा या फिर कुरान में कोई ऐसी भाषा है जो बहुत डिफिकल्ट है समझने को, तो वो सुन्ना में लिखी जाती है। सुन्ना कौन बनाता है? प्रॉफेट मोहम्मद जी। प्रॉफेट मोहम्मद जी को कुरान का पूरा नॉलेज होता है और वो अपने सिंपल भाषा में की सुन्ना को बनाते हैं ताकि वो आसानी से लोगों को समझ में आए। और अगर समझो प्रॉफेट मोहम्मद जी नहीं रहे इस दुनिया में, तब जाके इजमा का जन्म होता है। इजमा क्या होता है? बहुत सारे लीगल एक्सपर्ट आते हैं जिसको इस्लामिक लॉ का बहुत सारा नॉलेज होता है, वो लोग जमा होते हैं, वो लोग एक डिसीजन लेते हैं कि भाई ये सिचुएशन में ये पनिशमेंट होना चाहिए या फिर ये सिचुएशन में ये केस को इस तरह से सॉल्व करना चाहिए, तो वो एक रूल बन जाता है, फिर आगे भी वही अप्लाई हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कियास में, कियास में क्या होता है, देखिए दोस्तों, सिचुएशन को अपने को सॉल्व करना है कैसे भी करके, लेकिन वो एग्जिस्टिंग कानून से कॉन्ट्राडिक्ट नहीं होना चाहिए। हाँ, कियास में कोई भी नया लॉ नहीं बनता। इसमें क्या होता है, अ, अ, अपना इजमा, इजमा में क्या होता है, jurist legal expert who are expert in Islamic law come together, this agreement becomes Islamic law. इजमा में नया लॉ बन जाता है। अगर कोई लीगल एक्सपर्ट, जैसे मैंने हाई कोर्ट का एग्जांपल दिया, अगर सुप्रीम कोर्ट कोई लैंडमार्क जजमेंट पास करती है तो वो कानून बन जाता है, ठीक है, और लोअर कोर्ट को उस जजमेंट से, जजमेंट को स्टिक रहना पड़ेगा। अगर सुप्रीम कोर्ट बोलती है कि भाई ए बी सी, तो लोअर कोर्ट को भी ए बी सी को फॉलो करना पड़ेगा, भले फिर मेन कानून में कुछ भी लिखा हो। लेकिन कियास में ऐसा नहीं होता। कियास जो है वो नया लॉ नहीं बनाता, लेकिन हाँ वो सिचुएशन को सॉल्व करता है कैसे भी करके, और वो कानून के अगेंस्ट नहीं जाता जो कुरान और सुन्ना में लिखा गया है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट सेकेंडरी सोर्स के बारे में। इसमें सबसे पहले आता है जुडिशियल डिसीजन, दूसरा है कस्टम, तीसरा है लेजिस्लेशन, चौथा है जुडिशियल डिसीजन, ये दो बार हो गया दोस्तों, इक्वालिटी, जस्टिस एंड कॉन्साइंस। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं जुडिशियल डिसीजन के बारे में। Judicial decision is like a जज using past court cases as a guide for new ones with a similar situation. It's based on the idea that following established ruling stare decisis. This helps the lower court to make consistent decision and ensure fairness for everyone involved. देखिए दोस्तों, अभी जैसे मैंने आपको आगे एग्जांपल दिया था सुप्रीम कोर्ट का, अगर सुप्रीम कोर्ट कोई ऐसा जजमेंट पास करती है जो लैंडमार्क है तो लोअर कोर्ट को फॉलो करना है, तो उसी तरह जुडिशियल डिसीजन भी काम आता है। अभी जैसे दोस्तों पहले के ज़माने में साइबर क्राइम नहीं होता था, लेकिन अभी हो रहा है। तो अगर कोई साइबर क्राइम के रिलेटेड दुनिया में जो पहला केस सोल्व हुआ, उसी को, उसी केस को लोअर कोर्ट भी फॉलो करेगी, अगर सिमिलर सिचुएशन फ्यूचर में अराइज होता है तो, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं जुडिशियल डिसीजन। उससे फायदा ये है कि भाई इस दुनिया में जितने भी जजमेंट पास होते हैं उस डिसीजन को लेने के लिए सारे कंसिस्टेंस हो गए और किसी के साथ नाइंसाफी नहीं होगी। It is important to note that this concept isn't exactly the same in Muslim law. While there are collection of ruling that offer guidance, judges weren't strictly bound by them. However, the idea of following the past decision is becoming more common in Muslim law today. पहले ऐसा नहीं था कि मुस्लिम लॉ में के पहले के डिसीजन फॉलो करें, लेकिन अभी धीरे-धीरे जैसे समाज बदल रहा है, लोग मैच्योर हो रहे हैं, धीरे-धीरे वो लोग पहले के जो डिसीजन है उसको फॉलो कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों।
अब बात करते हैं दोस्तों कस्टम के बारे में। नाम में ही आंसर है दोस्तों, कस्टम क्या होता है? Custom are basically local tradition that can be use as a source of Islamic law. मतलब जो लंबे समय से चला आ रहा है। अभी जैसे अगर आप, आप, आप ये मानते हो कि भाई, अ, इस दिन को ये नहीं करना चाहिए, तो ये भी एक, अ, एक कानून की सिस्टम बन जाती है, ठीक है। It's like using unwritten rules alongside the main ones from the Quran and teaching of the Prophet Muhammad ji. This custom can't go against the core Islamic principles. मतलब यहाँ पे क्या होता है, कस्टम का आप फॉलो करो, उस कस्टम को फॉलो करने का आपके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई आप कानून के ही अगेंस्ट चले जाओ। And need to be followed by most people in the community. They also can't be super new but don't have to be ancient either. In the early days of Islam there were no official Islamic laws, so custom help people to figure things out. देखिए दोस्तों, कानून जो है वो अभी अभी बना है। हम बोल सकते हैं कि कानून जो है, सम-, मैं एक एग्जांपल देता हूँ, कानून जो है वो समझो 200 साल पहले बनना चालू हुआ, उसके पहले कानून नाम की कोई किताब होती ही नहीं थी, तो लोग अपना एक जजमेंट अप्लाई करते थे। अभी ये उस जमाने में किसी ने अगर किसी का मर्डर कर दिया तो वो गलत माना जाता था नेचुरली, क्योंकि किसी ने किसी का नुकसान कर दिया, हालांकि उसके ऊपर कोई कानून नहीं था। लेकिन आज की तारीख में कानून है, हमारे पास पुलिस है, जेल है, सब कुछ है। तो ऐसे में क्या होता है दोस्तों, कस्टम को भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर माना जाता है source of muslim law में, ठीक है। अब बात करते हैं कस्टम के कैरेक्टर क्या होने चाहिए। कस्टम जो है वो रेगुलर होना चाहिए दोस्तों, कस्टम जो है वो रेगुलर होना चाहिए और नोटिसेबल होना चाहिए। The custom should happen regularly and be something people can see और notice happening, available to everyone and rational. It should make sense for everyone to follow and to be logical. No contradict to Quran and Sunnah. मतलब यहाँ पे मैंने आपको पहले बताया, अगर आप कस्टम फॉलो करते हो, अभी आपके समझो आपका कोई एक ऐसी बिलीफ है कि भाई ये तारीख को ये बार को हम ये नहीं करते, तो वो मु-, किताब में भी लिखा जाता है, तो वही चीज़ आप फॉलो करते हो। लेकिन वो जो ओरिजिनल कानून है, जैसे कुरान को हम सबसे मेन सोर्स मानते हैं, जो क्योंकि वो भगवान ने दिया गया है, ठीक है, भगवान ने आपको दिया है, तो उसके अगेंस्ट में नहीं जाना चाहिए। अगर कानून बोलता है तो वही फिर आपको करना पड़ेगा। और चौथा उसका कैरेक्टर है doesn't have to be very old, it doesn't need to be ancient, मतलब हजारों साल पुराना नहीं हो तो भी चलेगा। अगर आप पिछले 100-200 साल से भी फॉलो कर रहे हो तो भी बस हो गया। It doesn't need to be ancient, even new customs can be become important if they meet the other criteria. अगर नया नया कस्टम बना है और वो अच्छा है, सब लोग को फायदा हो रहा है, सिचुएशन सॉल्व हो रही है, झगड़ा नहीं हो रहा, शांति बनी रहती है, तो ऐसे को भी एक्सेप्ट किया जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों लेजिस्लेशन, लेजिस्लेशन मतलब क्या होता है, कानून।
आप हम हमारे पास सीपीसी है, सीआरपीसी है, आईपीसी है, एविडेंस एक्ट है, कंपनी लॉ है, सेबी है, तो ये सब एक्ट पास कौन करता है? पार्लियामेंट। तो उसी को लेजिस्लेशन, लेजिस्लेशन मतलब क्या? कानून को बनाना। कानून को बनाता कौन है? पार्लियामेंट। पार्लियामेंट एक बिल पास करके उसके ऊपर सही सिक्का होगा, फिर वो पब्लिक को दिया जाता है। Legislation is basically a fancy word for law. It's the process of making the laws official through the government of body like parliament. These laws create rules and have the power of the state behind them. In, in some cases, religious laws might be considered as legislation. मतलब यहाँ पे क्या होता है, अगर सम, अभी जैसे हाल ही में तीन एक्ट पास किए गए, ठीक है, एविडेंस में भी नया चेंजेस आया, क्रिमिनल लॉ में भी चेंजेस हुए भारत में, तो वो पार्लियामेंट में पास होता है। वो आपने न्यूज़ में सुना होगा, इतना मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आपको पता ही होगा। तो इसी को भी एक सोर्स माना जाता है, किसका? Muslim law का, ठीक है। अब बात करते हैं जुडिशियल डिसीजन। हालांकि ये पहले भी आ गया, मेरे से दो दो बार ये हो गया है, तो माफ़ी चाहूँगा उसके लिए। तो यहाँ भी लिखा है जुडिशियल डिसीजन मतलब क्या होता है, अभी जैसे सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऑर्डर पास किया, ठीक है, कि भाई ऐसा सिचुएशन में ऐसा होना चाहिए, तो वो फिर वैसा ही होगा। अभी जैसे Shayara Bano versus Union of India, that the practice of instantly divorcing a wife by saying talaq three times is unfair. This judicial decision becomes a new guidance for future cases. अभी जैसे ये केस लॉ था, ठीक है, यहाँ पे ट्रिपल तलाक देना मना कर दिया वाइफ को, तो यही जो जजमेंट है वो आगे आने वाले जो केस है उसमें भी लागू पड़ता है। तो सिमिलरली इससे क्या होता है, टाइम बचता है कोर्ट का। अगर सिमिलर सिचुएशन अराइज होती है फ्यूचर में, तो जज जो है वो केस को ज्यादा पढ़ेगा नहीं, सीधा ऑर्डर पास कर देगा कि भाई ट्रिपल तलाक जो है वैलिड है और जो सजा है वो मिलेगी वैसा। तो इससे टाइम बचता है और जस्टिस जो है वो मेंटेन रहता है, क्योंकि एक केस में अगर आपने आ, कोई फलाना जजमेंट दिया है तो दूसरे सिमिलर केस में आपको फलाना जजमेंट ही देना पड़ेगा। अब बात करते हैं इक्वालिटी, जस्टिस एंड कॉन्साइंस के बारे में। In Islamic law there is a concept called istishab, which basically means a fairness और कंसिडरिंग what is right. मतलब यहाँ पे कैसा होता है दोस्तों, मतलब इंस्टीट्यूशन में कैसा होता है आपको मैं पढ़ के, it is like a legal tool that allows जज to make ruling based on the justice even if the meaning going bit beyond the strict written rules. This approach helps the Islamic law to adapt different situation and ensure that a fair outcome comes. ठीक है, मतलब यहाँ पे क्या होता है, अभी समझो कानून बोलता है कि भाई आपको यही कानून फॉलो करना है, लेकिन कभी-कभी सिचुएशन ऐसी होती है कि भाई हम नया कानून भी नहीं बना सकते, लेकिन जजमेंट अच्छा आना चाहिए, तो इसमें आप थोड़ा कानून के बाहर जा सकते हो, उसमें कोई पाबंदी नहीं होती। इसमें बोलते, इसको बोलते हैं इक्वालिटी, जस्टिस एंड कॉन्साइंस के बारे में। तो यहाँ पे कैसा होता है, कानून बोलता है कि भाई जज को फलाना जजमेंट ही देना है, तो जज ने फलाना के साथ साथ दूसरा जजमेंट भी पास किया जो सबको फायदा दे रहा है, तो वो एक नया कानून भी बन जाता है और इससे क्या होता है, एक इक्वालिटी मेंटेन रहती है।
अब जैसे मैंने केस लॉ के बारे में बताया था, शायरा बानो तो मैंने बता दिया आपको, ये जो यहाँ पे लिखा है, जो जिसको ट्रिपल तलाक के नाम से भी जाना जाता है। अब ये बहुत ही फाइनल केस लॉ है दोस्तों, इसका बोलते हैं भाई तारिया वर्सेस अली हसन, अली हुसैन के बारे में, ठीक है। The Supreme Court change how maintenance laws are applied. The they said that even if a woman got a one-time payment according to her traditional custom, she can still ask for regular maintenance payment under section 125 of Criminal Procedure Code. This decision was similar to what the court decided in famous Shah Bano case. यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, अगर कोई वुमन है, कोई वाइफ है, उसने अगर एक लमसम भले लिए वन टाइम पेमेंट ले भी लिया हो, लेकिन फिर भी वो रेगुलर पेमेंट हस्बैंड से मांग सकती है। कौन से सेक्शन में? वन एक सौ पच्चीस सी आर पी सी के अंदर। तो ये सारे केसेस भी दोस्तों एक, अ, सुपीरियर जजमेंट की तरह काम करते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कंक्लूजन के बारे में। Islamic law is based on the combination of divine revelation Quran and a Prophet Muhammad teaching, जिसको सुन्ना भी बोलते हैं। देखिए दोस्तों, ये हार्ड वर्ड जो है वो आप एग्जाम में मत लिखना, क्योंकि वो आपको कंफ्यूज कर देंगे। आप कुरान और सुन्ना ही लिखना डायरेक्टली। कुरान क्या होता है? भगवान का मैसेज होता है। सुन्ना जो है वो प्रॉफेट मोहम्मद की टीचिंग होती है, जो उन्होंने सिंपल भाषा में सुन्ना में लिखी होती है, जो समझने में आपको आसान पड़ती है, ठीक है। Scholars use additional sources like a legal reasoning, जिसको कियास बोलते हैं, and past ruling to be adapt in new situation, while local customs and judicial decision can also play a role, all within the framework of core Islamic principles and promoting justice. तो यही चीज़ मैंने आपको बताई दोस्तों आज इस video में कि कितने प्रकार के, अ, सोर्स होते हैं। दो प्रकार के सोर्स होते हैं, प्रा-, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। प्राइमरी में क्या आता है, सेकेंडरी में भी क्या आता है दोस्तों। तो ये बहुत ही सिंपल एक्सप्लेनेशन था दोस्तों, ये एक्सप्लेनेशन आपको कहीं पे भी नहीं मिल सकता इतना आसान भाषा में। तो यही चीज़ें मैं स्टूडेंट्स के लिए video बनाता हूँ ताकि वो अच्छे मार्क्स स्कोर पाए, कर पाए दोस्तों। शुक्रिया।